आज आधुनेक दुनिया बस लक्ष पाना चाहती है यानि वे सब कुछ जीतना चाहते है जिन्देगी हो या खेल भी बस जीतना चाहते है मुझे लगता है कि ये एक बड़ी गलती है लोग खेल इसलिए नहीं जीते क्योंकि वे जीतना चाहते है जीतना कौन नहीं चाहता? सभी जीतना चाहते है लोग खेल इसलिए जीतते हैं क्योंकि वे अच्छा खेलते हैं, है न? कोई भी टीम अच्छा खेल कर जीतती है, इसलिए नहीं कि वो जीतना चाहती है, जीतना कौन नहीं चाहता? योग में कहते हैं, अगर आपकी एक आँख लक्ष पर हो, तो रास्ता खोजने के लिए सिर्फ एक ही आँख बचेगी ये खेलने का अच्छा तरीका नहीं है, दोनों आँखें खेल पर होना बहतर होगा जीत, कप और प्रशंसा इसलिए मिलती है, क्योंकि हमें एक अच्छा खेल खेलते हैं हमारे चाहने से ऐसा नहीं होता, हमारे अच्छा खेलने से होता है तो ये हमेशा सबसे अच्छा होगा कि हम अपनी आँखें, शरीर, मन, सब कुछ एक ही चीज़ पर केंद्रत रखें तब ही इनसान अपनी अधिक्तम क्षमता से काम करता है हमारी संस्कृती में एक सुन्दर घटना हुई जब द्रोनाचारिय, अर्जुन और कुछ दूसरों को तीरंदाजी सिखा रहे थे उन्होंने एक एक करके सभी से पेड़ पर रखें लकडी के पक्षी को देख कर उस पर निशाना लगाने को कहा, उस पक्षी को वहां रखा गया था पक्षी के गले पर एक छोटी सी बिंदी अंकित थी तो द्रोनाचारिय ने कहा, तुम्हें वहां निशाना लगाना है उस विशेश बिंदू पर निशाना लगाओ तो जब पांडव डोरी खींच कर तीर मारने ही वाले थे तब द्रोनाचारिय ने उन्हें रोक कर पूछा, तुम क्या देख रहे हो? तो उन्होंने कहा, हमें पत्ते दिख रहे हैं, पेड और फल दिख रहे हैं, हमें पक्षी और कई चीज़ें दिख रहे हैं यही सभी ने कहा, जब अर्जुन का मौका आया, जब वो तीर चलाने वाला था, तब द्रोन ने पूछा, तुम क्या देख रहे हो? उसने कहा, मुझे बस एक बिंदू दिख रहा है तो जब कोई सिर्फ एक ही चीज़ देखता है, जब द्रिष्टी पूरी तरह केंदरत होती है, तब ही आप वहां पहुंचते हैं जब आपकी हर चीज एक दिखा में व्यवस्तित हो जाती है, तब ही सबसे अच्छे नतीजे मिलते हैं अगर आप हौकी खेल रहे हूँ, तो बात जीतने या कप घर वापस लाने की नहीं होती, बात समाचार पत्रों या प्रसिद्धी की नहीं होती, आपको बस गेंद को गोल में पहुंचाना है मैदान पर आपका यही काम है, हर पल बस यही है, है न? मैदान पर दस लोगों को सिर्फ यही करना है, हर बार गेंद को गोल में डालना है आपका यही काम है, उसे गोल में डालना वे आपको हर पल वहाँ पहुंचने नहीं देंगे पर पूरा खेल बस यही है कि इसे वहाँ पहुंचाएं, वहाँ पहुंचाएं अगर हमारा दिमाग कब जीतने पर केंदरित है, यानि हम कब जीतेंगे या नहीं, हम मैच जीतेंगे या नहीं, मैंने देखा है कि फुटबॉल हो या क्रिकेट या होकी, खेल खत्म होने से पहले कई टीमें हार जाती हैं, किसी ने आपके खिलाब तीन गोल किये हैं, तो क्या एक मिनिट में तीन गोल किये जा सकते हैं, ओ ऐसे चमतकार नहीं होते, ये सच नहीं है, ऐसा हो सकता है और हुआ भी है, है ना, तो बात यहीं है कि किसने कितने गोल किये या नहीं किये, या हार होगी या जीत, खेल खेलते समय बस एक ही लक्ष होता है, गेंद को गोल में ड पाते तो कोई बात नहीं। पात शरीर, उर्जा, मन, سब कुछ एक ही दिशा में हो, एक दिशा में जाने वाला व्यक्ति कहीं पहुंच पाएगा, पर जो पांच अलग-अलग दिशाओं में जाने की कोशिश करेगा, वो कहीं नहीं जाएगा। विबिन्न दिशाओं में जाने की कोशिश में समय, उर्जा और कोशिश बर्बाद हो जाती है। तो अगर कोई अपने मन में बस ये रख पाए कि सारा खेल बस गोल करने के बारे में हैं। बात जीतने की नहीं है, बात कप या किसी और चीज की भी नहीं है, बस गेंद को गोल में डालना है, यही सब कुछ है। कम से कम आपकी प्रतिभाब पूरी तरह से प्रकट होगी, अगर हम काफी अच्छे नहीं हैं, तो हमें और तयारी करनी होगी, अगर हम काफी अच्छे हैं, तो नतीजे मिलेंगे, बस यही खेल है, पर अगर हमारी प्रतिभाब पूरी तरह प्रकट नहों, तो यह बेकार है, ह हमारे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए।